उत्तर प्रदेश की राजनीति में आप लोग एक नाम हमेशा चर्चा में देखते होंगे, कल्याण सिंह। और देखिए आप लोग अचंभित होता है कभी-कभी कि हमें जानकारी होती भी नहीं है, फिर भी हम उस जानकारी को सही मानकर शेयर करते रहते हैं ट्विटर और फेसबुक पर। मैंने अभी कुछ समय पहले आपका फेसबुक और व्हाट्सएप या फिर आप देखिए कि ट्विटर पर देखा तो लोग इन्हें श्रद्धांजलि दे रहे थे, यानी कि इन्हें मतलब आप सोचिए इनकी डेथ हो चुकी है लोग मान रहे थे। लेकिन जब इनके बेटे को ट्वीट करना पड़ा कि अभी कल्याण सिंह सही स्थिति में है और जिंदा हैं, समझ रहे हैं। और आप सभी लोग ऊपर वाले से दुआ करिए कि ये सही सलामत रहें, स्वस्थ रहें, क्योंकि अभी आप ये हॉस्पिटल में हैं, ठीक है, इनकी तबीयत खराब हुई थी। तो आप समझिए कि हमें सही जानकारी की हमें पड़ताल तो कर लेनी चाहिए कि ये सच भी है या नहीं है। और आप सभी जानते हैं कि झूठी खबर बहुत जल्दी आग की तरह फैलती है। तो मैंने कई जगह फेसबुक पर देखा, कई लोग ट्वीट भी कर रहे हैं। तो चलिए खास हम लोग कल्याण सिंह के बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेते हैं कि इनका राजनीतिक जीवन क्या रहा है। इन पर आप देखते हैं कुछ विवाद भी हैं, उन विवादों को भी हम लोग देख लेंगे। ये कई राजनीतिक पार्टियों से भी जुड़े रहे, कौन कौन सी पार्टियां हैं उन्हें भी हम लोग देख लेंगे। तो सबसे पहले तो आप याद रखिए, ये उनकी फोटो है, आप देख सकते हैं, ये है उनकी पिक्चर। इनकी अगर हम लोग जन्म तिथि की बात करें तो पाँच जनवरी उन्नीस सौ बत्तीस को हुआ था इनका जन्म, यानी कि आप कह सकते हैं कि आज़ादी के पहले इनका जन्म हुआ था। अगर इनके जन्म स्थान की हम बात करें तो मधौली, तहसील अतरौली और जिला अलीगढ़ और संयुक्त प्रांत जो ब्रिटिश भारत में, क्योंकि आप जानते हैं कि उन्नीस सौ सैंतालीस तक हमारे ऊपर अंग्रेजों का शासन था, ठीक है। अब अगर हम बात करें तो वर्तमान में उत्तर प्रदेश में पड़ता है, ठीक है। और अगर हम लोग इनके पिताजी की बात करें तो आप देखेंगे इनका पिताजी का नाम था तेजपाल सिंह लोधी, और लोधी यानी कि राजपूत समाज से आते हैं, ठीक है। माता की बात करें तो सीता देवी, इन्होंने विवाह भी किया हुआ है। तो आप देखेंगे इनकी पत्नी का नाम रामवती देवी। इनके दो बच्चे हैं, एक तो इनका बेटा है जो आप जानते हैं नेता है, और दूसरी इनकी बेटी है। तो बेटे का नाम राजवीर सिंह और बेटी का नाम करें तो प्रभा वर्मा इनकी बेटी है। इनके गृह क्षेत्र की बात करें तो अलीगढ़ उत्तर प्रदेश में आपको देखने को मिलेगा। अगर हम लोग इनकी शिक्षा की बात करें तो धर्म समाज महाविद्यालय अलीगढ़ उत्तर प्रदेश से इन्होंने शिक्षा ली है। और इनमें आप देखेंगे बी ए भी किया हुआ है, एल एल बी भी इन्होंने किया हुआ है।
अगर हम लोग इनके शौक की बात करें, अभिरुचि की बात करें, इन्हें क्या करना पसंद है, तो आप देखेंगे समाचार पत्र पढ़ना भी इन्हें पसंद है, कबड्डी देखना भी पसंद है, संगीत सुनना भी पसंद है और धार्मिक शास्त्र भी पढ़ना पसंद है। और पसंदीदा नेता की बात करें तो अटल बिहारी वाजपेयी इनके पसंदीदा नेता हैं। और आप सभी जानते हैं कि अटल बिहारी वाजपेयी बहुत सारे लोगों के एक तरह से आइडियल पुरुष हैं, क्योंकि आप जानते हैं उनकी शख्सियत ही ऐसी थी। और इनके पसंदीदा स्थल की बात करें तो सिंगापुर और थाईलैंड इनके घूमने के लिए एक तरह से पसंदीदा जगह है। पसंदीदा खेल कबड्डी और टेनिस है। और आप सभी जानते हैं कि राजनेता है, यानी कि राजनीति से जुड़े हुए हैं। तो आपको बता दूं कि जन संघ पार्टी आज़ादी के बाद आप लोग देखेंगे तो जनसंघ पार्टी का गठन हुआ था, उसमें ये रहे हैं उन्नीस सौ सड़सठ से लेकर उन्नीस सौ अस्सी तक। सबसे पहले जनसंघ पार्टी को ज्वाइन करते हैं। उन्नीस सौ सड़सठ से कब तक रहते हैं? उन्नीस सौ अस्सी तक। और आप जानते हैं कि बीजेपी यानी कि आज जो आप लोग भाजपा देखते हैं ना, ये आती है आपकी उन्नीस सौ अस्सी में बनती है। तो भाजपा में रहते हैं ये उन्नीस सौ अस्सी से लेकर दो हज़ार नौ तक। और दो हज़ार नौ में ये क्या करते हैं कि समाजवादी पार्टी ज्वाइन करते हैं और दो हज़ार नौ से लेकर दो हज़ार दस तक इस पार्टी में रहते हैं। उसके बाद ये जन क्रांति पार्टी में शामिल होते हैं और दो हज़ार दस से लेकर दो हज़ार तेरह तक ये इस पार्टी में रहते हैं। ठीक है, तो ये इन इनकी पार्टियों को भी याद रखिए कि समय समय पर इन्होंने पार्टियां बदलती रही हैं। अगर हम लोग राजनीतिक यात्रा की बात करें तो एक बार आप लोग उत्तर प्रदेश को जरूर देख लीजिए। देखिए हमारा प्यारा भारत, इसमें आप देखेंगे उत्तर प्रदेश आपको ये देखने को मिलेगा, ये है आपका उत्तर प्रदेश। क्योंकि आप सभी को मालूम है कि उत्तर प्रदेश राजनीति के क्षेत्र में बहुत ही खास महत्व रखता है। और यहाँ तक माना जाता है कि अगर आपको दिल्ली की गद्दी पर बैठना है तो उसका रास्ता आपका उत्तर प्रदेश से ही निकलता है। ऐसा क्यों कहते हैं? क्योंकि आप जानते हैं कि लोकसभा में अस्सी सीटें हैं आपकी, कहाँ? उत्तर प्रदेश में। राज्यसभा में आप देखते हैं इकतीस सीटें हैं आपकी, समझ रहे हैं? वहीं आप लोग देखेंगे तो आपका विधान परिषद की बात करें तो चार सौ तीन सीटें देखने को मिलेंगी। विधान परिषद में बात करें तो आप देखेंगे सौ सीटें आपको देखने को मिलेगी। आप समझ सकते हैं, इसलिए महत्वपूर्ण स्थान रखता है। और आप देखेंगे कि अधिकतर प्रधानमंत्री आपके उत्तर प्रदेश से ही निकले हैं। आज के आपके जो प्रधानमंत्री हैं इन्हें देख लीजिए, प्रधानमंत्री मोदी साहब को बनारस से चुनकर आते हैं, तो आपको समझना चाहिए। ठीक है, और आपको बता दूं कि उत्तर प्रदेश राज्य के रूप में कब आया था? चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। इसीलिए आप जानते हैं कि चौबीस जनवरी को, हर चौबीस जनवरी को उत्तर उत्तर प्रदेश दिवस के रूप में भी मनाते हैं। ये देख लीजिए, इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा आपकी नेपाल से लगती है उत्तर प्रदेश की, ये भी देख लीजिए। उत्तराखंड भी पहले उत्तर प्रदेश का ही हिस्सा हुआ करता था, समझ रहे हैं। अब बात करते हैं हम लोग राजनीतिक यात्रा की। कल्याण सिंह की राजनीतिक यात्रा किस तरह की रही है, तो आप देखेंगे उन्नीस सौ सड़सठ में वह पहली बार उत्तर प्रदेश विधानसभा सदस्य के लिए चुने जाते हैं और वर्ष उन्नीस सौ अस्सी तक सदस्य रहते हैं। यानी कि कहने का मतलब है कि उन्नीस सौ सड़सठ में पहली बार वो विधायक बनते हैं और उन्नीस सौ अस्सी तक वो विधायक बनते आते हैं। और आप सभी जानते हैं कि विधायक को डायरेक्ट जनता चुनती है, जिसे आप लोग एम एल ए भी कहते हैं, ठीक है। फिर आप देखेंगे जून उन्नीस सौ इक्यानवे में बी जे पी को विधानसभा चुनाव में जीत मिली मिलती है, उन्नीस सौ इक्यानवे की बात कर रहा हूं, और कल्याण सिंह पहली बार उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बनते हैं। तो कल्याण सिंह उन्नीस सौ इक्यानवे में मुख्यमंत्री बनते हैं उत्तर प्रदेश के। फिर आपने देखा होगा कि बाबरी मस्जिद का विध्वंस यानी कि बाबरी मस्जिद गिराई जाती है और कल्याण सिंह छह दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को राज्य के मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे देते हैं। कार सेवकों ने आपने देखा होगा उसमें उमा भारती का नाम आया हुआ था, लाल कृष्ण आडवाणी का नाम आया हुआ था, इनका भी नाम आया हुआ था, तो आप समझ सकते हैं। तो छह दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को ये अपने पद से इस्तीफा दे देते हैं। फिर आप देखेंगे उन्नीस सौ संतानवे में वह फिर से राज्य के मुख्यमंत्री बनते हैं और उन्नीस सौ निन्यानवे तक इस पद पर वो बने रहते हैं। बी जे पी के साथ मतभेदों के कारण कल्याण सिंह ने भाजपा छोड़ दी और राष्ट्रीय क्रांति पार्टी का गठन किया था, ठीक है। उसके बाद आप देखेंगे दो हज़ार चार में पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के अनुरोध पर वह भाजपा में फिर से शामिल हो जाते हैं, क्योंकि अटल बिहारी वाजपेयी एक, आप कहिए कि आप समझिए कि राजनीति का एक योग खत्म हो गया है उनके साथ, क्योंकि राजनीति में आप सोचिए इतनी मधुर भाषा और आप समझ सकते हैं उनका व्यक्तित्व ही एक तरह से अलग ही था। आज के नेताओं से हम लोग उनकी तुलना कभी नहीं कर सकते हैं। दो हज़ार चार के आम चुनाव में आप देखेंगे कि वह बुलंदशहर लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र से सांसद नियुक्त किए जाते हैं, यानी कि लोकसभा सदस्य बनते हैं दो हज़ार चार में कल्याण सिंह। और आप सभी जानते होंगे कि लोकसभा सदस्य भी डायरेक्ट जनता के द्वारा चुना जाता है। आप सभी जानते होंगे, ये भी जानते होंगे कि अगर आप अठारह वर्ष के हो चुके हैं तो आप लोग वोट भी डालने जाते होंगे।
ठीक है, और वर्ष नौ दो हज़ार नौ आता है, फिर आम चुनाव में वह पुनः बीजेपी से अलग हो गए थे और एक स्वतंत्र उम्मीदवार के रूप में एटा निर्वाचन क्षेत्र से चुनाव लड़ते हैं और वो इस बार भी जीत दर्ज करते हैं। ठीक है, तो दो हज़ार नौ में भी उन्हें जीत मिली थी, निर्दलीय चुनाव लड़े थे। तो आप समझ सकते हैं कुछ तो बात रही होगी। अगर कोई निर्दलीय चुनाव जीत जाता है तो बहुत बड़ी बात होती है। दो हज़ार नौ में आप देखेंगे कि वह समाजवादी पार्टी में शामिल होते हैं और दो हज़ार तेरह में वह पुनः भाजपा में शामिल हो जाते हैं। तो फिर भाजपा छोड़ते हैं, फिर ज्वाइन कर लेते हैं, ये चला आया। फिर आप देखेंगे चार सितंबर दो हज़ार चौदह को उन्होंने राजस्थान के गवर्नर के रूप में शपथ ग्रहण की, यानी कि राज्यपाल बनते हैं। कहाँ के? राजस्थान के। कब? दो हज़ार चौदह में। फिर आप देखेंगे दो हज़ार पंद्रह से दो हज़ार पंद्रह जनवरी से लेकर अगस्त तक उन्होंने हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल के रूप में भी काम किया, यानी कि हिमाचल प्रदेश भी आप देखेंगे, यहाँ आप देख सकते हैं हिमाचल प्रदेश, ये आपको देखने को मिलेगा। राजस्थान की बात करें तो ये राजस्थान आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, यहाँ के राज्यपाल भी रहे हैं। इनसे कुछ विवाद भी जुड़े रहे हैं। आप जानते हैं जब कोई नेता बनता है तो उससे कोई विवाद विवाद जुड़ा ही रहता है। तो इनके विवादों की बात करें तो बाबरी मस्जिद विध्वंस से पहले उन्होंने अपने सहयोगियों के साथ अयोध्या का दौरा किया और Ram Mandir बनाने की शपथ ग्रहण की थी और कहते हैं कि इसी कारण मस्जिद गिराई गई थी बाबरी। बाबरी मस्जिद विध्वंस में संलिप्त होने पर उन्हें कोई खेद नहीं है। आप लोग उमा भारती को सुन लीजिए, आप लोग, वो भी कहते हैं कि मुझे कोई दुख नहीं है, मेरा हाथ था, ये खुशी की बात है। बाद में आपने देखा है कि सबको बरी कर दिया गया उस मामले में। ठीक है, अब पूरा खत्म भी हो गया है लगभग। और वो कहते हैं कि बाबरी मस्जिद विध्वंस यानी कि गिरना आवश्यक भी था, यानी कि आप कह सकते हैं कि एक कट्टर हिंदू नेतृत्व थे। फरवरी उन्नीस सौ अंठानवे में उनकी सरकार ने बाबरी मस्जिद विध्वंस में शामिल लोगों के खिलाफ सभी आरोप वापस भी ले लिए थे, यानी कि उनके पक्ष में थे। वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे में और सन दो हज़ार नौ में बीजेपी छोड़ने के लिए वह विवादों में भी रहे थे। तो ये कहानी आपकी कल्याण सिंह की। फिर से दुआ करिए आप लोग कि वो सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें, जब तक रहें खुशहाल रहें। और जब भी इस तरह की कोई जानकारी आती है, आप लोग गूगल है आपके पास, मोबाइल है हर किसी के पास, सर्च जरूर कर लिया करिएगा। अब बताइए कि उन्हें ट्वीट करना पड़ गया कि अभी मैं जिंदा हूँ, हमने हम लोगों ने उन्हें क्या कर दिया, मरा घोषित कर दिया, उनकी मौत की अफवाह फैला दी। और आप देखेंगे ट्विटर पर बड़े बड़े नेताओं ने श्रद्धांजलि भी दे दी। तो ये हाल है हमारी सूचना तंत्र का कि यानी कि हमारे पास सब ऑप्शन होने के बाद भी हम सही सूचना भी एकत्रित नहीं कर पा रहे हैं। आप समझ सकते हैं कि आज से जब मोबाइल ना होता होगा उस समय लोगों को क्या हाल होगा। मुझे लगता है कि उस समय लोग ठीक ठाक होंगे, क्योंकि आज तो आप सोचिए कि आप एक मिनट में कहीं से भी कहीं की जानकारी इकट्ठी कर लेते हैं, लेकिन फिर भी आप झूठी ही जानकारी इकट्ठी करने में लगे हुए हैं। खैर छोड़िए, देख लीजिए इनके बारे में इतना ही कुछ पॉइंट हैं, इन्हें आप लोग जान लीजिएगा।